हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? I am dragon empire के एपिसोड वन के साथ हाजिर हूँ। एपिसोड की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि ये जो गार्डन है वो एक्चुअल में हर्ब्स का गार्डन है और यहाँ पे जो हर्ब्स होते हैं उसके अंदर स्पिरिचुअल एनर्जीज होती हैं और ये सारे जो फ्लावर्स होते हैं वो एक्चुअल में एक डेड बॉडी के ऊपर उगते हैं और ये जो स्पिरिचुअल पावर होती है वो उसी डेड पर्सन की पावर होती है जो फ्लावर के रूप में बाहर आ जाती है। और फिर वो जो फ्लावर की जो क्वालिटी होगी वो भी उस बंदे पे डिपेंड करती है कि उसके पास कितनी स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअल एनर्जी थी पहले। और फिर तभी वहाँ पे एक बंदा आता है जो एक्चुअल में यहाँ पे फ्लावर्स को कलेक्ट करता है और वो एक्चुअल में हर रोज आता है। वो बंदा एक फ्लावर को निकालते हुए कहता है कि ये कितनी बुरी बात है कि यहाँ पे जो हर्ब्स हैं वो दिन भर दिन वहाँ पे जितनी भी जो क्वालिटी है उन फ्लावर्स की वो एकदम गिरती ही जा रही है। और फिर जब यहाँ पे मेडिसिन कलेक्टर्स आएंगे तब हम लोग उन्हें क्या कहेंगे कि इनकी क्वालिटी कैसे गिर चुकी है। पर तभी वो लड़का एक चीज नोटिस करता है जो एक्चुअल में एक पेड़ होता है उसके अंदर ही वहाँ पे भी एक्चुअल में एक स्पिरिचुअल फूल खिला होता है। वो लड़का जैसे उस फ्लावर को देखता है वो तुरंत उसकी तरफ भागने लगता है और वो भागते हुए कहता है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि यहाँ पे इतना अच्छा फ्लावर उग पाएगा, क्योंकि ये जो फ्लावर है वो एक्चुअल में सुपीरियर स्पिरिट है। और फिर वो ऐसा बोलते हुए उस फ्लावर को निकालने लगता है, पर वो जैसे निकाले वैसे वो जो मरा हुआ इंसान था वो उसका हाथ पकड़ लेता है। ये देखिए वो फ्लावर वाला बंदा एकदम डर जाता है और कहता है कि ये तो मर चुका था ना। वो मरा हुआ व्यक्ति कहता है कि आज कौन सा साल चल रहा है। तभी वो जो लड़का होता है वो बहुत ज्यादा डर चुका होता है और वो इतना डरा होता है कि वो तुरंत पीछे चला जाता है। वो लड़का उसे चिल्लाते हुए कहता है कि अभी एक हजार दो सौ अट्ठानवा साल चल रहा है वुशियन कैलेंडर के हिसाब से। और फिर वो लड़का अपने मन में सोचते हुए कहता है कि ये मर चुका था पर ये मेरे से बात कैसे कर पा रहा है, क्या ये एक ज़ॉम्बी बन चुका है? और फिर वो इतना सोचने के बाद तुरंत ही भाग जाता है और वो कहता है कि मुझे जल्दी से जाके अपने मास्टर को बताना होगा कि यहाँ पे एक मरा हुआ इंसान जग चुका है। वो डेड पर्सन उससे कहता है कि तुम यहाँ से मत जाओ, जरा रुक जाओ, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा। और वो ऐसा बोलते हुए उस पेड़ से बाहर आ रहा होता है, पर वो तभी उस पेड़ से नीचे गिर जाता है क्योंकि वो काफी समय से उस पेड़ के अंदर था ना। और फिर वो लड़का अपने मुंह से वो कवर निकाल चुका होता है और वो कहता है कि अभी एक हजार दो सौ अट्ठानवा साल चल रहा है, तो अभी मुझे मरे हुए सीधा दस साल हो चुके हैं, पर मैं यहाँ पे अचानक से जिंदा भी हो गया। और फिर हमें दस साल पहले का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कोई बंदा इसी बंदे को कुछ तीन एरो से मारता है। और दोस्तों जिसने इस बंदे को मारा है उसका नाम चेंग हाई है, यूवेन चेंग हाई। वो लड़का चेंग हाई से कहता है कि तो तुमने मेरे ऊपर अटैक क्यों किया, हमारे बीच में कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं थी जिसके कारण तुम मेरे ऊपर अटैक करो। चेंग हाई उससे कहता है कि तुम्हें अपनी फैमिली को ब्लेम करना चाहिए क्योंकि उनके कारण ही उनकी फैमिली के अंदर एक ऐसा जैम पैदा हो गया जो इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग था, जिसके अंदर एक्चुअल में एक Divine blood है और यही तुम्हारा जो Divine blood है वो हमारी फैमिली के लिए एकदम नुकसानदायक है। और जो की किंगडम है और वो कभी नहीं चाहता कि हमारे जो पीपल्स हैं, मतलब कि हमारे जो यूएन फैमिली के जो मेंबर्स हैं, उन्हें वो कभी भी किसी प्रॉब्लम में नहीं देखना चाहते। इसके कारण ही तुम्हें यहाँ पे मारना पड़ा उन्हें। वो लड़का चेंगाई से कहता है कि तुमने अभी जो मुझे एक्सक्यूज दिया, वो लड़का चेंगाई से कहता है कि हम लोग काफी पुराने दोस्त थे और तुम्हारा ये जो आंसर है वो मुझे एकदम एक्सक्यूज की तरह लग रहा है और ये एक्सक्यूज तुम्हारा जो रीजन है मुझे मारने का उसे जस्टिफाई नहीं कर पा रहा। चेंगाई उससे कहता है कि मुझे माफ कर देना, पर फिलहाल मेरे जो फैमिली के जो एल्डर्स हैं उन्होंने मुझे ये करने के लिए कहा था। पर अब तुम यहाँ पे टेंशन मत करो, तुम्हारा जो Divine blood है, तुम्हारा जो ब्लड है, मैं उसे मैं उसे हर्ब्स उगाने के लिए यूज करूंगा, जिसके कारण वहाँ पे एक अच्छा खासा टूल आ जाएगा जिसे हम एक्चुअल में एक रिफाइनिंग एक्सिलियर की तरह यूज कर सके। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले बता दूं कि ये जो हमारा मेन कैरेक्टर है उसका नाम जियांग है। जियांग ल्यूजिन से कहता है कि तो तुमने इन लोगों को क्यों ज्वाइन कर लिया, इसका जवाब दे सकती हो तुम मुझे? दोस्तों ये जो लड़की है इसी का नाम ल्यूजिन है। ल्यूजिन ये इसकी बात सुनने के बाद उसे कोई रिप्लाई नहीं करती। जियांग अपने मन में सोचते हुए कहता है कि इसने मेरी बात का क्यों जवाब नहीं दिया, और इसी के साथ साथ ये जो फ्लैशबैक था वो खत्म होता है। और फिर ल्यूजिन अपने बॉडी के ऊपर जो कवर्स थे उसे निकालते हुए अपने मन में कहता है कि मेरी जो बचपन की दोस्त थी ल्यूजिन, उसने मेरे को धोखा दिया, और साथ ही साथ जो मेरा बचपन का एकदम अच्छा दोस्त था चेंग हाई, उसने मुझे धोखा दे दिया, और फिर उन लोगों ने मुझे मार के इस जगह पे छोड़ दिया, वो भी सिर्फ स्पिरिचुअल हर्ब्स के लिए जिससे एलिक्सर बनता है। मैं उन दोनों को कभी भी माफ नहीं करूंगा और मैं उन दोनों को इस गलती की बुरी तरह से सजा दूंगा उनको। और फिर जियांग अपने हाथों को देखते हुए कहता है कि मेरे बॉडी के अंदर जितना भी ब्लड था वो अब चेंज हो चुका है, वो अब एक मॉर्टल ब्लड बन चुका है, और फिर साथ ही साथ मेरी जो डिवाइन पावर थी वो भी अब चली जा चुकी है, और अब इसके कारण ही मेरे पास कोई रास्ता नहीं है अपनी जो स्पिरिचुअल पावर्स हैं उसे वापस हासिल करना, क्योंकि जो मेरे पहले की जो कल्टीवेशन मेथड्स थे वो भी अब इस बॉडी के ऊपर यूज नहीं हो पा रहे। और तो और मैं इस और चीज़ से परेशान हूँ कि मेरी जो बॉडी के अंदर एकदम ज़्यादा स्ट्रेंथ थी वो भी अब चली जा चुकी है, और अब मेरी जो बॉडी है वो पूरी तरह से खाली हो चुकी है, और इसका जो पूरा श्रेय है वो जाता है ल्यूजिन और चेंग हाई को। उन दोनों के कारण ही मैं ऐसे स्टेट में आ चुका हूँ जहाँ से मुझे नहीं पता कि मैं कैसे निकलूँ बाहर। और फिर तभी जियांग को कुछ आवाज आती है और वो एक्चुअल में इस गार्डन के ओनर की आवाज होती है, और यहाँ पे वही बंदा होता है जो पहले फ्लावर तोड़ने के लिए आया था। उस फ्लावर वाले बंदे ने अपने मास्टर को बुला लिया होता है और उसे कहता है कि उसी जगह पे है वो बंदा जो अभी थोड़ी देर पहले ही जागा है, वो मरा हुआ था पर वो कैसे जाग गया। वो मास्टर उससे कहता है कि मैं यहाँ पे दस साल से भी ज्यादा रह चुका हूँ, पर मैंने कभी नहीं सुना कि मेरे जो गार्डन है उसके अंदर यहाँ पे कोई ऐसा बंदा हो जो मर के भी जिंदा हो जाए। और फिर वो गार्डनर जियांग की तरफ इशारा करते हुए कहता है कि यही वो बंदा है जो मरने के बाद जिंदा हो चुका है। ये बात वो जियांग भी सुन लेता है और वो कहता है कि ये लोग मुझे क्या समझ रहे हैं। वो मास्टर जियांग को देखते हुए कहता है कि ये तुम्हें सच में एक अनडेड पर्सन लग रहा है, ये तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे कोई ऐसा बंदा आ गया जिसे कोई शर्म नहीं, इसलिए वो बिना कपड़े के यहाँ पे ऐसे ही घूमे जा रहा है। जियांग उस मास्टर से चिल्लाते हुए कहता है कि तुम लोगों को क्या लग रहा है कि मैं यहाँ पे अपनी मर्जी से बिना कपड़े के हूँ। वो मास्टर स्माइल करते हुए कहता है कि चलो यहाँ पे एक अनडेड पर्सन है जो हमारे साथ बात भी कर सकता है। और फिर वो मास्टर अपने डिसाइपल से कहता है कि तुम यहाँ से साइड पे हट जाओ और मैं इस बंदे का ध्यान रखता हूँ और इसको जरा लेसन भी सिखाता हूँ कि यहाँ पे कपड़े पहन के आना चाहिए। और फिर वो ऐसा बोलते हुए अपने कपड़े में से टेलिस्मैन निकालता है और वो जियांग से कहता है कि अब यही टेलिस्मैन तुम्हारी जो रियल आइडेंटिटी है उसे बाहर निकालेगा। और फिर वो ऐसा बोलते हुए एकदम तेजी से उसकी तरफ आगे बढ़ता है और वो थोड़ा आगे बढ़ते ही उसको उसका जो टैलिस्मैन होता है वो दिखाते हुए खड़ा हो जाता है। ये देख के जियांग को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है और वो अपने मन में कहता है कि आज मैंने सोचा था कि यहाँ पे मैं इतने सालों के बाद अचानक से जिंदा हो गया तो ये बहुत ज्यादा अच्छा दिन होगा, पर यहाँ पे ये बंदा आ गया और इसने मुझे परवर्ट बुला के मेरा पूरा दिन ही बिगाड़ दिया। और फिर वो इतना बोलने के बाद एकदम जोरदार एक ही पंच मारता है और उसका जो मास्टर होता है वो दूर जाके गिर जाता है। और ये चीज जैसे वो डिसाइपल देखता है वो बहुत ज्यादा हैरान होता है और वो कहता है कि इसने तो मेरे मास्टर को सिर्फ एक ही पंच मार दिया। और फिर हमें वो मास्टर दिखाया जाता है जिसकी हालत अभी कुछ ज्यादा अच्छी है नहीं। और तभी वापस यांग आता है और वो कहता है कि मुझे लगता है कि तुम्हारा जो आउटफिट है वो मेरे ऊपर एकदम अच्छे से फिट होगा, तो मैं अब इसके लिए ये जो तुम्हारा आउटफिट है मैं उसे ले रहा हूँ। और उसके बाद हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे वो जो मास्टर होता है वो जियांग से कहता है कि मुझे लगता है कि तुम्हें मेरे कपड़े अच्छे लग रहे होंगे। जियांग कहता है कि मुझे लगा ही था कि ये जो कपड़े हैं वो मेरे ऊपर एकदम अच्छे से फिट हो पाएंगे। वो मास्टर जियांग से कहता है कि तुम इस कपड़ों के अंदर बहुत ज्यादा अच्छे लगते हो। जियांग उससे कहता है कि हाँ तुम सही कह रहे हो, पर मुझे इस चीज का कलर पसंद नहीं आ रहा, पर चलो कोई नहीं, पर तुम मुझे इतना ही बता दो कि ये जो जगह है उसे बाहर कैसे निकलना है। वो मास्टर एक तरफ इशारा करते हुए कहता है कि तुम यहाँ से इस तरफ से बाहर निकल जाओगे और अगर तुम पूरा एक दिन तक चलते ही जाओगे तो उसके बाद तुम सीधा ड्रैगन सिटी के अंदर जा पाओगे। जियांग वहां से जाते हुए उस मास्टर से कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ, वो भी सिर्फ इस कपड़ों के बदले में, इसलिए तुम बच गए आज। वो मास्टर उसका पीछे से thank you करते जा रहा होता है क्योंकि आज अगर वो उसे नहीं छोड़ता नहीं तो वो उसे बहुत बुरी तरह से मार सकता था। और उसके बाद वहां से जियांग चला जाता है और, और फिर तभी वहाँ पे उस मास्टर का डिसाइपल आता है और उससे कहता है कि मास्टर क्या आप ठीक हो? वो मास्टर उससे कहता है कि तुम यहाँ पे रो क्यों रहे हो, मैं जिंदा हूँ अभी। वो डिसाइपल कहता है कि मास्टर आपने जो रास्ता उसे बताया था वो रास्ता तो बहुत गलत है, वो रास्ता तो कहीं और ही जाता है। वो मास्टर हंसते हुए कहता है कि हाँ मुझे पता था, इसलिए तो मैंने उसे वहां पे भेजा है। वो जगह एक्चुअल में एक फॉरबिडन ड्रैगन वैली है जहाँ पे एक्चुअल में बहुत ज्यादा अमाउंट में मॉन्स्टर्स हैं और वहाँ पे डिमोनिक बीस्ट भी है। और फिर वो लड़का जैसे उस जगह पे जाएगा वैसे ही वो वहां से जिंदा तो नहीं निकलने वाला। और फिर वो इतना बोलते हुए वहां से जोर जोर से हंसने लग चुका होता है। वो डिसाइपल अपने मन में सोचते हुए कहता है कि, कि मास्टर ने उसे गलत रास्ते भेज दिया और अब मुझे लगता है कि वो लड़का जरूर मरने वाला है। और उसके बाद हमें अगले सीन पे जियांग दिखाया जाता है जो एक्चुअल में उसी वैली में चल रहा होता है और अपने मन में कहता है कि मैं यहाँ पे काफी समय से चले जा रहा हूँ पर यहाँ पे मैं अभी तक एक बॉर्डर तक भी नहीं पहुंच पाया। मुझे ऐसा लगता है कि वो जो मास्टर था उसने मेरे साथ झूठ बोला होगा। और फिर तभी जियांग उसके सामने वाली चीज को देखते हुए एकदम हैरान हो जाता है और उसके सामने एक्चुअल में एक कंकाल पड़ा हुआ होता है और ये जो कंकाल है वो एक्चुअल में एक ड्रैगन का है। जियांग उसके स्केलेटन को देखते हुए कहता है कि यहाँ पे कितने साल हो चुके थे, शायद से सौ साल हो चुके थे, हमने कभी भी एक ड्रैगन को नहीं देखा था, ये तो कितना रेयर साइट है। और फिर वो ऐसा बोलते हुए उस स्केलेटन के पास आता है और फिर वो उसे टच करते हुए अपने मन में कहता है कि मैंने अभी एक ऐसा र्यूमर सुना था ये जो ड्रैगन्स होते हैं उनके अंदर बहुत ज्यादा अमाउंट में स्पिरिचुअल पावर्स होती है और हम लोग इनकी जो स्पिरिचुअल पावर्स होती है उसे कल्टीवेट भी कर सकते हैं, पर ये सब मेरे लिए बेकार है क्योंकि मेरे अंदर से मेरी जितनी भी जो कल्टीवेशन थी वो सब निकल चुकी है। पर तभी उतने में ही वो जो बोन होता है उसके अंदर से एक ब्लैक सा कुछ पॉइंट से बाहर निकल रहा होता है और वो तुरंत ही जियांग के हाथ के ऊपर अटैक कर देता है। जियांग तुरंत ही उस जगह से दूर चला जाता है और वो कहता है कि ये कैसे टाइप का मॉन्स्टर है। वो मॉन्स्टर उस स्केलेटन के अंदर से कहता है कि चलो सौ साल के बाद फाइनली कोई ऐसा बंदा तो आया यहाँ पे। और फिर हमें वहाँ पे उस मॉन्स्टर के टेंटिकल्स दिखाए जाते हैं और उस उसके ऊपर एक्चुअल में ब्लड लगा होता है। वो उसको एनालाइज करते हुए कहता है कि ये ब्लड देख के मुझे ऐसा लगता है कि इसके पास पहले एंसेस्ट्रल ब्लड था, पर अब इसकी जो डिवाइनिटी थी वह बुरी तरह से चली जा चुकी है। जियांग ये बात सुन के बहुत ज्यादा हैरान होता है और वो कहता है कि ये कैसा मॉन्स्टर है जो हमारे साथ बात भी कर सकता है। वो मॉन्स्टर अपने और भी ज्यादा टेंटिकल बाहर निकालते हुए उससे कहता है कि मैं कोई मॉन्स्टर नहीं हूँ, तुम बहुत ज्यादा लकी हो कि तुमने मुझे अपनी लाइफ में देखा है। और फिर वो उतना बोलते हुए वहां से बाहर आता है और ये एक्चुअल में एक स्पाइडर की तरह होता है और वो एकदम तेज से जियांग की तरफ आगे बढ़ रहा होता है और वो एकदम आगे बढ़ते हुए जियांग से कहता है कि तुम्हारे पास एक्चुअल में एंसेस्ट्रल ब्लड है और इसके कारण ही तुम एशियंट एंसेस्टर्स जो हैं उनके ब्लड ले सकते हो और इसके कारण ही तुम क्वालिफाइड हो ड्रैगन सूत्रा की इनहेरिटेंस लेने के लिए। जियांग ये बात सुन के जरा हैरान होता है और वो कहता है कि ये ड्रैगन सूत्रा क्या है, ये चाहे जो भी हो पर ये मुझे नहीं चाहिए। सही वो जो स्पाइडर होता है वो एकदम जोरदार जंप मारते हुए जियांग की तरफ ही जा रहा होता है और उसे कहता है कि तुम्हारे पास कोई चॉइस नहीं है, तुम्हें इसे एक्सेप्ट करना ही होगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये सीरीज पसंद आई हो तो प्लीज मुझे कमेंट में बताइए। मैं आपसे फिर मिलूंगा इस सीरीज के अगले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए बाय।